तो हेलो दोस्तों, जैसा कि हम सब लोग ने Brahmastra मूवी में देखा ही है कि पार्ट वन एंड हो चुका है एंड सेकंड पार्ट की शुरुआत हो चुकी है और सेकंड पार्ट है देव के ऊपर। और दोस्तों जो लोग ये मूवी देखकर आए हैं उनके मन में बस यही सवाल है कि देव आखिर होने कौन वाला है। इसको लेकर मैंने एक वीडियो पहले ही बना दी है, लेकिन जब सेकंड बार मैंने ये मूवी देखी तो एक और थ्योरी मेरे दिमाग में बाहर निकल कर आई। अब दोस्तों जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बोला ही था कि देव हो सकते हैं या तो रणवीर सिंह या तो ऋतिक रोशन, एंड ऑडियंस यही चाहती है कि मोस्ट प्रोबेबली ऋतिक रोशन को ही कास्ट किया जाए इसके सेकंड पार्ट में। हालांकि दोस्तों बहुत सारे लोग ये अनुमान लगा रहे थे कि देव होने वाले हैं एस आर के, लेकिन एस आर के यानी कि हमारे शाहरुख खान फर्स्ट पार्ट में ऑलरेडी आ चुके हैं एज वानर अस्त्र और उनकी भी मौत हो चुकी है। लेकिन शाहरुख खान एज मिस्टर राघव मरते मरते उन्होंने ये ऐसा बोला था कि वो कभी मरते नहीं। एंड इसी बेसिस पे क्या पता कि हमें सेकंड पार्ट में एस आर के एज देव भी देखने को मिल जाएं, लेकिन इसकी पॉसिबिलिटीज काफी कम हैं। अब दोस्तों देव के लिए जो हीरो कास्ट करना चाहिए वो मोस्ट प्रोबेबली रणवीर सिंह या तो ऋतिक रोशन होना चाहिए। लेकिन एक और थ्योरी बाहर निकल कर आई है और वो थ्योरी है खुद Ranbir Kapoor. जी हाँ दोस्तों, Ranbir Kapoor का इस मूवी में डबल रोल हो सकता है। एंड अगर आपने मूवी ये देखी है तो आप गौर करिएगा कि Ranbir Kapoor जब गुरुजी यानी कि अमिताभ बच्चन जैसे बात करते हैं तो वो अपनी बातों में बोलते हैं कि उसने जिस महादेव को देखा है वो Ranbir Kapoor की ही परछाई है। अब दोस्तों क्या हम उसे ये समझ सकते हैं कि वो भी हूबहू Ranbir Kapoor के तरह ही दिखता है? और दोस्तों एक बात और, अगर Ranbir Kapoor पार्ट टू में भी कास्ट किए जाएंगे एज देव तो भाई बहुत सारे लोगों को ये अटपटा भी नहीं लगेगा, क्योंकि दीपिका एंड Ranbir Kapoor की लव स्टोरी हम पहले भी मूवीज में देख चुके हैं एंड फिर से उनका ये सेकंड पार्ट में भी आना काफी अच्छा साबित हो सकता है। और जब शिवा अमृता एंड देव के ही बेटे हैं तो उनकी शक्ल भी देव की तरह ही लग सकती है और फिर से हमें Ranbir Kapoor as Dev in Brahmastra part two Dev में देखने को मिल सकते हैं और क्या पता हमें इनका डबल रोल भी देखने को मिल जाए। और दोस्तों अगर ऐसा हुआ, जिसकी प्रोबेबिलिटी मुझे काफी हद तक की ठीक लग रही है, तो भाई बड़े पर्दे पे मजा आने वाला है दो Ranbir Kapoor को एक साथ में देखने के लिए। और जो दूसरा वाला Ranbir Kapoor होने वाला है एज देव, वो भाई विलन के कैरेक्टर में नजर आने वाला है। और दोस्तों जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में ये बोला था कि देव या तो रणवीर सिंह या तो ऋतिक रोशन होने वाले हैं, लेकिन ये सेकंड थ्योरी मेरे काफी हद तक के अच्छी लगती हुई नजर आ रही है। लेकिन Ranbir Kapoor as देव काफी हद तक के बवाल मचा सकता है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, आप मेरे इस थ्योरी से सहमत हैं? क्या आपको भी लगता है कि Ranbir Kapoor की डबल रोल होना चाहिए Brahmastra part 2 में भी एंड Ranbir Kapoor as देव हमें देखने को मिलने चाहिए? या दोस्तों आप यही सोचते हैं कि इस मूवी में ऋतिक रोशन या रणवीर सिंह कास्ट किए जाने चाहिए? कमेंट सेक्शन में बताना आपकी थ्योरी क्या कहती है, आप मेरे इस थ्योरी से एग्री करते हैं या नहीं।
फिलहाल दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में। Till then take care, bye bye.